Hello everyone and welcome to a fresh new video. तो इस वीडियो में मैं Paper 3 के ObjectiveRoadmap को डिस्कस करने वाला हूं। एंड साथ ही साथ कुछ लोग बोल रहे थे कि जो गेस पेपर में क्वेश्चन बैंक में ये जो objectives हैं इनके आंसर्स को भी डिस्कस करने के लिए, तो इसी वीडियो में मैं उसे भी डिस्कस करूंगा। तो please watch the video till the end. And आप में से काफ़ी लोग मुझसे नाराज़ भी होंगे कि मैंने Paper 3 का वीडियो इतना डिले क्यों कर दिया। तो रीज़न यही है कि जो रिस्पॉन्स मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। अब अगर इस वीडियो में एक दो दिन में 100 या 200 व्यूज़ आ जाते हैं तो मैं कल ही अपलोड कर दूं पेपर 4, लेकिन ऐसा होगा नहीं। अगर 10 15 20 लोग देखते हैं तो फिर वीडियो को बनाने का भी मन नहीं करता है। तो इन सब बातों को छोड़ते हैं एंड फटाफट से अपने टॉपिक पे आते हैं। तो सबसे पहले Paper 3 में आप लोगों को पता है कि चार जो आपके किताब हैं, Macbeth, Twelfth Night, Love for Love and Importance of Being Earnest, तो इनके ऑथर्स के बारे में आप लोगों को जान लेना है। तो Macbeth was written by William Shakespeare, Twelfth Night was written by William Shakespeare, Love for Love was written by William Congreve and the Importance of Being Earnest was written by Oscar Wilde. ये हो जाने के बाद आप लोगों को अब कैरेक्टर्स पे आना है। सबसे पहले मुझे पता है कि आप लोग वीडियो को कम्प्लीटली नहीं देखते हो, इसीलिए मैं ये बात को स्टार्टिंग में ही बोल देता हूँ कि आप लोगों को समरी को ज़रूर देखना है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। Macbeth, Twelfth Night, Love for Love की मैंने वीडियो बनाई है। इंपॉर्टेंस ऑफ बीइंग अर्नेस्ट को आप लोग किसी और चैनल से कवर कर सकते हो, क्योंकि इसमें चार किताबें हैं एंड चारों का आप लोग को स्टोरी या फिर प्लॉट पता होना एकदम कंपलसरी है, तभी आप लोग Objective अटेम्प्ट कर पाओगे। तो जो समरी है वो मस्ट है। तो जो समरी है वो आप लोगों को देखने में इंटरेस्टिंग भी लगेगा, क्योंकि है तो एक कहानी ही, एंड कहानी देखने में आप लोगों को क्या प्रॉब्लम होगी। तो आप लोग प्लेलिस्ट को विजिट करो एंड उन सारे वीडियोस को देख लो। इससे होगा ये कि आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन अगर स्टोरी बेस्ड आता है तो वो मिस आउट नहीं होगा। अब हम लोग आते हैं कैरेक्टर बेस्ड। तो ये तो आप लोगों का समरी से भी हो जाएगा कवर, लेकिन फिर भी मैं अभी आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो तो एक बार इन कैरेक्टर्स को जान लो। तो मैकबेथ में जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं वो है Macbeth, Lady Macbeth, Macduff, Banquo, Malcolm, Donalbain, King Duncan, Fleance and three witches, जिन्होंने भविष्यवाणी की थी। एंड इन तीन विचेस ने क्या भविष्यवाणी की थी ये भी आप लोगों को देख लेना है। नेक्स्ट ट्वेल्थ नाइट में जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स है वो है Duke Orsino, Viola, Olivia, Malvolio, Feast, Sir Toby Belch, Sebastian, Sir Andrew and Antonio. Love for Love में कुछ कैरेक्टर्स हैं इंपॉर्टेंट, वो है Valentine, Angelica, Sir Sampson, Tattle, Jeremy, Scandal, Ben, Mister and Mrs Forsyte, Prue and Mistress Fail. Next Importance of Being Earnest में है Algernon, Gwendolen, Jack Worthing, Cecily, Lady Bracknell, Miss Prism, Merriman, Bunbury and Doctor Frederick.
नेक्स्ट अब हम लोग आते हैं इम्पॉर्टेंट डिस्क्रिप्शन पे। इम्पॉर्टेंट डिस्क्रिप्शन में क्या है कि ये जो चारों किताब है उनमें से कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि आप लोग को याद रखनी है। Objective बेस्ड क्वेश्चन इससे आ सकता है। तो मैकबेथ का जो कंप्लीट टाइटल है वो है the tragedy of Macbeth. Genre की बात करें तो ये एक ट्रेजेडी है। पब्लिकेशन की बात करें तो 1623 के फर्स्ट फोलियो में इसका पब्लिकेशन हुआ था। एंड तीन प्रोफेसीज जिसके बारे में मैं अभी बात कर रहा था, तो क्या तीन प्रोफेसीज की थी उन तीनों विचेज ने? तो सबसे फर्स्ट कि मैकबेथ then of काउडर बनेगा, सेकंड कि मैकबेथ किंग ऑफ स्कॉटलैंड बनेगा, एंड थर्ड कि जो बैंको का बेटा है वो स्कॉटलैंड का राजा बनेगा मैकबेथ के बाद। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें लव फॉर लव की, तो इसमें स्टोरी बेस्ड तो मैंने यहाँ पे कुछ लिखा नहीं है, आप लोग को समरी देखना होगा क्योंकि कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट तो प्लॉट मिला नहीं मुझे। अगर बात करें जेनर की तो रेस्टोरेशन कॉमेडी है, प्रीमियर्ड हुआ था ये 1695 में। ट्वेल्थ नाइट की बात करें तो इसमें इसका जो कंप्लीट टाइटल है, काफ़ी बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आया भी है कि what was the title of Twelfth Night, तो आंसर होगा ट्वेल्थ नाइट का और what you will, sorry what you will. Genre की बात करें तो ये एक टाइप, ये एक रोमांटिक कॉमेडी है एंड पब्लिकेशन की बात करें तो 1623 के फर्स्ट फोलियो में। एंड नेक्स्ट है हमारा the importance of being earnest, इसका जेनर कॉमेडी है एंड प्रीमियर हुआ था ये 1895 में। नेक्स्ट यहाँ पे सम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, objective हैं जो कि आप लोग के एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, तो आप लोग इसे देख लो। मैं इतना फास्ट इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप लोग का टाइम कम वेस्ट हो। तो अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम है मेरे बोलने के स्पीड से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट कर सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका ध्यान रखूँगा। तो Objective में है the character called the, sorry यहाँ पे फोर्थ होगा, तो the character called the fourth witch is, तो लेडी मैकबेथ जो है उसको फोर्थ विच कहा गया है मैकबेथ में, क्योंकि मैकबेथ में तीन विचेज होती है, मैंने अभी आपको बताया, तो लेडी मैकबेथ जो है उसे फोर्थ विच का नाम दिया गया है। Duncan was the king of तो Scotland. Maria is a maid in the comedy, कौन से कॉमेडी में मारिया एक मेड थी? तो ट्वेल्थ नाइट में। सबटाइटल ऑफ ट्वेल्थ नाइट क्या है? What you will. Title pretends to be a womaniser, यानी कि जो लोग का मल्टीपल सेक्सुअल रिलेशन होता है वो वुमेनाइजर। डैश टीयर्स द बॉन्ड, तो एंजेलिका ने बॉन्ड को फाड़ दिया था। एल्जर्नन्स इमेजिनरी फ्रेंड कौन था? तो बनबरी था। Lady Bracknell's daughter Gwendolen. Forest which would cause death of Macbeth, कौन से फॉरेस्ट की बात की गई है? तो ब्रिनम वुड्स की बात की गई है। And Olivia is at last married to, Olivia की शादी लास्ट में किससे हो जाती है? तो सेबेस्टियन से हो जाती है। ये इंपॉर्टेंट objectives आप लोग को देख लेने हैं। तो अगर आप में से कोई भी इस वीडियो को यहाँ तक देख रहा है तो आप देखो कि इन नौ मिनटों में मैंने आपको कितना कुछ बता दिया एंड कितना प्रोडक्टिव आप लोगों का ये जो जितने भी मिनट का वीडियो होगा वो होने वाला है। तो।
इसी तरह से आप लोग मेरे वीडियोस को सपोर्ट करो एंड प्लीज़ कमेंट में अपना फीडबैक दो कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है। इससे मुझे और भी मोटिवेशन मिलेगी ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। नाउ क्वेश्चन बैंक में 2017 का जो क्वेश्चन है उसको हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें सबसे फर्स्ट है Duncan was the king of Scotland, Potter scene in Macbeth serves the dramatic purpose of comic relief, Gwendolen is a character in Importance of Being Earnest होगा। The subtitle of Twelfth Night is What You Will. Next हम लोग देखते हैं क्या है, Who said some are born great, some achieve greatness and some have greatness trust upon them. इसका आंसर होगा मालवोलियो। नेक्स्ट है हमारा who among these does not figure in Twelfth Night, तो वॉयला है, ओलिविया है एंड मालवोलियो भी है, तो मारिया इसका आंसर होगा, मारिया ट्वेल्थ नाइट में नहीं है। When was the Importance of Being Earnest published, तो 1899। Congreve belong to which age, तो restoration age. Oscar Wilde was well known for what, तो art for art sake. The Importance of Being Earnest is, ये क्या है, तो ये तो एक तरह का फार्स भी है, फार्सिकल कॉमेडी भी है एंड कॉमेडी ऑफ मैनर्स भी है। बट अगर इसमें से आप लोगों को कोई एक चूज करना होगा तो comedy of manners is most appropriate, तो आप लोग इसमें कॉमेडी ऑफ मैनर्स टिक कर सकते हो। नेक्स्ट हम लोग आते हैं 2018, अ, के क्वेश्चंस में। तो the drama Macbeth relates to the historical event of Scotland. Shakespearean tragedies are influenced by, तो Greek concept of tragedy. What name is given to Lady Macbeth by Malcolm, तो इसका आंसर होगा a fiend like queen. Oscar Wilde was a great propagator of, तो art for art sake. The hero of Importance of Being Earnest is, तो इसका आंसर होगा Jack Worthing. Which of these is written by William Congreve, तो इसका आंसर होगा the way of the world. Who among the following is not a character in Love for Love, तो इसका आंसर होगा एल्जर्नन। एल्जर्नन जो था इंपॉर्टेंस ऑफ बीइंग अर्नेस्ट का एक कैरेक्टर था। Congreve belong to which age, तो restoration age. Sir Toby Belch is a character in, तो इसका आंसर होगा Twelfth Night. Maria in Twelfth Night is, तो ये है waiting maid of Olivia. Next 2019 के आंसर्स को देख लेते हैं हम लोग कुछ। तो इसमें Potter scene in Macbeth serves the dramatic purpose of, तो इसका आंसर होगा comic relief. Birth place of Shakespeare was, तो ये होगा स्ट्रैटफोर्ड ऑन एवन। नेक्स्ट है Banquo's ghost is seen by whom, तो आंसर होगा Macbeth. Next Oscar Wilde was a great propagator of, पीछे भी आया था art for art sake. Congreve has written the drama, तो love for love. Cecily is a character in, तो ये सेसिली जो थी इंपॉर्टेंस ऑफ बीइंग अर्नेस्ट की एक कैरेक्टर है, तो इसमें तो ऑप्शन नहीं है, तो none of these. Congreve belong to, कितनी बार आ चुका है, तो रिस्टोरेशन एज। नेक्स्ट है the line all women become like their mother, that is the tragedy is spoken by, तो एल्जर्नन ने कहा था ये। सबटाइटल ऑफ ट्वेल्व नाइन पीछे आ चुका है, what you will. Sir Toby, sir Toby Belch कौन थे, ओलिविया के अंकल थे। नेक्स्ट 2020 के Objective को हम लोग देखते हैं। तो Duncan was the king of Scotland. Shakespearean tragedies are influenced by Greek concept of tragedy. What name is given to Lady Macbeth by Malcolm? तो a fiend like queen. Gwendolen is a character in Importance of Being Earnest. The hero of the Importance of Being Earnest is तो Jack Worthing. Who among the following is not a character in Love for Love? Answer होगा Algernon. Maria in Twelfth Night is, तो पीछे भी था ये, इसका आंसर होगा waiting maid. The Importance of Being Earnest, तो पहले भी मैंने बताया कि फार्स भी है, फार्सिकल कॉमेडी भी है, कॉमेडी ऑफ मैनर्स भी है, बट इन तीनों में सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट है कॉमेडी ऑफ मैनर्स, तो इसे आप लोग टिक कर देना। When was the Importance of Being Earnest published? तो 1895 में ऐसे तो ये प्रीमियर हो, हुआ था, लेकिन फर्स्ट पब्लिकेशन 1899 आप लोग टिक कर सकते हो, ऑप्शन में तो और कुछ दिया नहीं है। मैकबेथ कब पब्लिश हुआ था? तो 1623 फर्स्ट फोलियो में पब्लिश हुआ था, अभी मैंने इसी वीडियो में आपको स्टार्टिंग में बताया भी। तो यहाँ पे हमारा Paper 3 का जो रोड मैप है वो ख़त्म होता है एंड आई होप कि आप लोगों को अभी तक सब कुछ समझ में आ रहा होगा। एंड मोस्ट प्रोबेबली ये 15 मिनट का एक वीडियो होने वाला है, तो ये 15 मिनट आपका प्रोडक्टिव रहा या नहीं, कुछ आप लोगों ने इस कुछ नॉलेज आप लोगों को इस वीडियो से मिला या नहीं, प्लीज़ आप लोग बताओ and do share this video, ताकि ऐसे ही मैं पेपर 4 का वीडियो जल्दी से जल्दी अपलोड कर दूं। तो अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए thank you so much for watching.